पुलिस ने गोरेगांव में फर्जी आधार कार्ड और पैन कार्ड बनाने वाले केंद्र का भांडाफोड़ किया है और आरोपी अब पुलिस की गिरफ्त में है। गोरेगांव पुलिस ने सोमवार को कहा कि उसने एक फर्जी आधार कार्ड, पैन कार्ड केंद्र का भांडाफोड़ किया और फर्जी कार्ड बनाने में शामिल 42 वर्षीय एक व्यक्ति को भी गिरफ्तार कर लिया है। पुलिस से मिली जानकारी के मुताबिक आरोपी की पहचान उरुगेश कुमार मिश्रा के रूप में हुई है, जो कि कथित तौर पर फर्जी आधार कार्ड बनाने के बाद मूल पैन कार्ड बनाता था। अधिकारियों ने उसके पास से करीब 30 आधार कार्ड और 7 पैन कार्ड बरामद किए हैं। एक अधिकारी से मिली जानकारी के मुताबिक वह कई वर्षों से प्रेमनगर इलाके गोरेगांव पश्चिम में एक केंद्र चला रहा था और इससे वो लोगों से पैसे वसूल कर फर्जी दस्तावेज बनाने में शामिल था। डीसीपी अजय कुमार बंसल के मार्गदर्शन में और वरिष्ठ निरीक्षक दत्तात्रेय थोपटे की देखरेख में एक टीम गठित की गई और पीएसआई राम वैष्णव ने अपनी टीम के साथ रविवार को केंद्र पर छापा मारा। अधिकारी ने कहा कि एक डमी ग्राहक को पैन कार्ड बनवाने के लिए भेजा गया। आरोपी ने एक हजार रुपए लिए और अपना फॉर्म भर दिया। फिर उसने 10 दिनों के बाद दुकान से कार्ड लेने के लिए कहा। हमने केंद्र पर छापा मारा और तलाशी के दौरान फर्जी आधार कार्ड, अलग-अलग नाम के पैन कार्ड और डमी ग्राहक का फॉर्म जब्त किया। अधिकारी ने यह भी बताया कि जांच के तहत जब अधिकारियों ने जब्त किए गए आधार कार्ड के साथ दर्ज नंबरों पर फोन किया तो पता चला कि ज्यादातर नंबर फर्जी नंबर थे। वहीं एक अधिकारी के मुताबिक आरोपी मिश्रा पर आईपीसी की धारा 420, 465, 466 और 468, इसके साथ ही 471 के तहत मामला दर्ज कर लिया गया और फिर गिरफ्तार कर उसे अदालत में पेश कर दिया गया। आरोपी मिश्रा ऐसे किसी गिरोह से जुड़ा है या नहीं, इसकी जांच अभी भी जारी है। फिलहाल पुलिस ने पैन कार्ड विभाग को पत्र लिखकर यह जानकारी मांगी है कि इतनी बड़ी संख्या में पैन कार्ड घर के पते पर भेजने के बजाय मिश्रा के केंद्र पर कैसे भेजे जाते थे। Metro Mumbai के लिए ज्योति यादव के साथ संवाददाता धनुषधारी यादव की रिपोर्ट।